नमस्ते दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करते हैं ICICI iProtect return of premium term insurance के बारे में। बेसिकली मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, ICICI iProtect plan है, काफ़ी पुराना प्लान है और इसमें न्यू बेनिफिट्स अभी ऐड किया है उन्होंने विथ रिटर्न ऑफ प्रीमियम। अगर आपको I ICICI protect smart policy के बारे में कुछ अदर फीचर जानना होता है apart apart from return of premium, तो मेरा ओल्ड वीडियो मैंने ऑलरेडी बना चुका हूँ। उसके लिए मैं आपको लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करता हूँ, वहाँ पे जाके आप पूरा iprotect smart term insurance के बारे में, अदर फीचर्स के बारे में जान सकते हो। लेकिन आज के वीडियो में हम सिर्फ ICICI प्रोटेक्ट जो term insurance plan है, रिटर्न ऑफ प्रीमियम में क्या क्या बेनिफिट ऑप्शंस है वही देखने वाले हैं। बेसिकली आप ICICI iprotect return of premium जैसे नाम से आपको पता चल रहा है, तो जो भी आप इंश्योरेंस अमाउंट आप दे रहे हो एज ए प्रीमियम आप पे कर रहे हो इंश्योरेंस को, वो आपको पॉलिसी टर्म एक्सपायर्ड होने के बाद या maturity जब हो जाता है तब आपको वो पैसा रिफंड दिया जाता है। तो उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। जब पॉलिसी आपको एनरोल करना होता है with the return of premium, अगर आप प्लान लेना चाहते हैं तो बेसिकली इसमें तीन ऑप्शंस, चार ऑप्शंस दिए गए हैं। इन चारों में से आपको कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद आप पॉलिसी को एनरोल हो सकते हो। आ, पहला जो ऑप्शन आपका रिटर्न ऑफ प्रीमियम का है, ये एक ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन आपको मिलेगा इनकम बेनिफिट ऑप्शन मिलता है, और तीसरा ऑप्शन आपको मिलता है return of premium with the life stage cover, and चौथा ऑप्शन जो आपको मिलता है early return of premium with the life stage cover. इन चारों में से कोई भी एक प्लान चूज़ करके आप रिटर्न ऑफ प्रीमियम का आप पॉलिसी में एनरोल करा सकते हो। तो सबसे पहले अगर आप जानना चाहते हैं रिटर्न ऑफ प्रीमियम क्या होता है, उसके बारे में आपको डिस्प्ले इसमें आपको थोड़ा सम, कुछ समझाने की कोशिश करता हूँ। रिटर्न ऑफ प्रीमियम में आपको लाइफ कवर जो मिलने वाला है, जो आप बेसिक सम एश्योर्ड आप लेते हो वो तो बेसिकली सेम ही रहता है। जैसे कि ये पचास लाख रुपए होगा या फिर एक करोड़ रुपए, जितना भी आप सम एश्योर्ड लेना चाहते हो वो सम एश्योर्ड आपका चेंज होता नहीं है इस पॉलिसी में, ठीक है। मतलब ये आपको सिर्फ रिटर्न ऑफ प्रीमियम के बारे में है। तो आप जो भी सम एश्योर्ड आप लेते हो, एब्सोल्यूट अमाउंट जो आप सेलेक्ट करते हो, समझ लीजिए मान लीजिए आपने एक करोड़ रुपए का सम एश्योर्ड लिया है और with the return of premium का पहला ऑप्शन आपने सेलेक्ट किया है। अगर पॉलिसी के ड्यूरेशन में अगर आपको कुछ होता नहीं है, जब पॉलिसी आपका एक्सपायर हो जाएगा यानी कि maturity जब हो जाता है, तब आपको जितना आपने प्रीमियम पे किया है उसका 105% आपको प्रीमियम वापस रिटर्न होता है, ठीक है। आपको पॉलिसी का 105% का जो प्रीमियम आपको रिफंड कर रहे हैं, ये बेसिकली आपको सम एश्योर्ड का प्रीमियम रिफंड करते हैं, ना कि आपके पॉलिसी में कुछ एड ऑन बेनिफिट अगर आपने किया है, जैसे कि एक्सीडेंट कवर भी आप ऐड कर सकते हो, ऑप्शनल चीज़ है, या फिर आप critical benefit, medical benefits add on कर सकते हो, वो भी ऑप्शनल चीज़ है। उस चीज़ का पैसा आपको रिफंड नहीं मिलता है, सिर्फ बेसिक सम एश्योर्ड का पैसा आप पे कर रहे हो उतना ही पे करता है। और और एक चीज़, अगर आप पॉलिसी में किसी कारण की वजह से प्रीमियम पे करना बंद कर दी है और आपका पॉलिसी लैप्स हो जाता है, तो आपको कुछ लेट पेमेंट चार्ज पे करके पॉलिसी को रिन्यू करनी होती है। उस समय आपको जो है आपको जो लेट पेमेंट या लोडिंग चार्ज आप पे करके रिन्यू करते हैं, तो वो रिन्यू या लेट पेमेंट चार्ज है वो भी आपको रिफंड नहीं होता है। जो आप बेस प्रीमियम पे कर रहे हो विदाउट जीएसटी वाला, उतना ही आपको अमाउंट रिफंड करते हैं, ठीक है। तो जो दूसरा बेनिफिट ऑप्शंस मैं आपको बताना चाहता हूँ, इनकम बेनिफिट ऑप्शंस। पहले ऑप्शंस में क्या है, नॉर्मल लाइफ कवर है, एक सम एश्योर्ड चूज़ करो और पॉलिसी एक्सपायर होने के बाद आपको हंड्रेड एंड फाइव परसेंट का प्रीमियम आपको जो जितना भी टोटल प्रीमियम पे किया उसका एक सौ पाँच परसेंट आपको वापस करते हैं। लेकिन आपको income benefit rider sorry income benefit options आप चूज़ करते हो, इसमें आपका सम एश्योर्ड आपको इनिशियली चूज़ करना होता है, ठीक है। इसमें भी सेम है, लेकिन आपको जो पैसा जो पॉलिसी जब एक्सपायर हो जाएगा, ठीक है, उस समय नहीं मिलेगा। ये पॉलिसी जब चल रहा है उसी में आपको एज ए इनकम में आपको जितना आपने प्रीमियम पे किया वो आपको रिफंड किया जाता है। लाइफ कवर तो सेम है, ठीक है। तो इसमें आप देखिए survival benefit, जब ये प्लान आप ऑप्ट करते हो इनकम बेनिफिट वाला, तो इसमें आपको point one percent, point two percent और point three percent of the basic sum assured, जितना आप सम एश्योर्ड ले रहे हो पचास लाख रुपए, एक करोड़ रुपए, उसका point one percent, point two percent और पॉइंट थ्री परसेंट इसका आपको मंथली में आपको जो पे आउट दिया जाता है, ठीक है, मंथली पे आउट आपको दिया जाता है। और कब पॉलिसी एंड होने तक, कब से स्टार्ट होगा ये, आपका एज अगर साठ साल आप पार कर गए हो, यानी कि आपका ये साठ साल हो चुका है, तो आपको सिक्सटी वन ईयर से लेके और पॉलिसी कंप्लीट होने तक आपको रेगुलरली मंथली बेसिस पे आपको पे आउट दिया जाता है। आपको पॉइंट वन परसेंट या हो या पॉइंट टू परसेंट, कोई भी ऑप्शन इसमें से तीनों में से आपको पॉलिसी जब खरीदते हो तभी आपको कंपनी को बताना होता है कि आपको इन तीनों में से कितना परसेंटेज चाहिए। पकड़ लीजिए कि आपको पॉइंट टू परसेंट आपने लिया है, ठीक है, और आपको इनकम बेनिफिट में पॉइंट टू परसेंट आपने जब लेने के बाद जब आपका एज साठ साल हो जाएगा, जब सिक्सटी वन ईयर्स के आपके हो जाएंगे, तब आपको मंथली बेसिस पे आपको पे आउट दिया जाता है। कब तक? जब तक पॉलिसी आपका एंड होता नहीं तब तक, ठीक है। जब पॉलिसी एंड हो जाएगा तब ये आपको कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आपका जब साठ साल का एज हो जाएगा तब आपको रिफंड पे कर रहे हैं, उस समय आपको जो है, आपको जो सम एश्योर्ड है ना, उतने अमाउंट का रिड्यूस किया जाता है अगर उस दौरान मृत्यु हो जाते हैं। तो इस चीज़ के मैं आपको बेटर समझाने के लिए मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ उसके बारे में।
अभी देखिए, अगर आपने पॉलिसी लिया है सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ का कवर सम एश्योर्ड आपने चूज़ किया है, ठीक है, और आपको पॉलिसी का पेमेंट टर्म आपने दस साल का लिया है, ठीक है, और इसमें क्या है, आप एग्जांपल के तौर पे आपको समझा रहा हूँ। इनिशियली जब आपने पॉलिसी खरीदते हो तो इनिशियली आपका जो लाइफ कवर है सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ हुआ है। जब आपका एज साठ साल हो जाता है, ठीक है, उस समय सिक्सटी ईयर्स होने के बाद तो नेक्स्ट पॉलिसी ईयर्स आएगा, तब आपको मंथली बेसिस के ऊपर साढ़े सात हज़ार साढ़े सात हज़ार रुपये कैसे कैलकुलेट किया है, जैसे मैंने आपको बताया एग्जांपल के तौर पे, अगर आपने बेनिफिट ऑप्शन इसमें देखिए इनकम बेनिफिट ऑप्शन आपने लिया है point one percent of the basic sum assured, ठीक है, सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ का पॉइंट वन परसेंट जो होता है साढ़े सात हज़ार रुपये मंथली बेसिस पे आपको दिया जाता है, यानी कि ये साल का हो जाएगा नब्बे हज़ार रुपये हर साल दिया जाता है। तो नब्बे नब्बे हज़ार रुपये हर साल मिल रहा है, ठीक है। तो इसी एग्जांपल में देखिए साठ साल आप हो जाने के बाद आपको पैसा रिटर्न मिल रहा है, और जब आपका इसमें डेथ हो जाएगा सेवनटीन पॉलिसी ईयर्स में, ठीक है, आपका ये जब सत्तर साल होता है, यानी कि सत्तर जब आपका मृत्यु हो जाता है उस समय, यानी कि आपको दस साल, तो यहाँ से आपको दस साल पेमेंट मिला है कि नब्बे हज़ार इंटू टेन, ठीक है, नाइन लाख रुपीज़ का प्रीमियम आपको पेड किया है उन्होंने, ठीक है, नौ लाख रुपये तो उन्होंने आपको वापस कर दिया है। तो वो नौ लाख रुपए जो है आपको सम एश्योर्ड जो सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ का है उसमें से नौ लाख रुपए माइनस करके आपको सिक्सटी सिक्स लाख रुपीज़ दिया जाता है और पॉलिसी आपका यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। बेसिकली पॉलिसी आपका तो सेवेंटी फाइव ईयर्स का यहाँ तक है, एज का सेवेंटी फाइव ईयर्स तक आपको सपोर्ट करता है, लेकिन आपका मृत्यु जब यहाँ पे हो जाता है सत्तर एज में, तो उस समय आपको जो जितना भी पे आउट आपको दिया गया है वो रिड्यूस कर, सम एश्योर्ड से रिड्यूस करके आपको ये अमाउंट दिया जाता है। जी, अभी हम बात करते हैं return of premium with the life stage cover. इसमें आपको पॉलिसी एंड जब एंड हो जाएगा, maturity हो जाएगा, तब आपको पे आउट तो दिया जाता है, लेकिन जब आपने लाइफ कवर लिया है उसमें कुछ चेंजेस होते हैं। जैसे कि आपने लाइफ कवर इनिशियली यहाँ पे लिया है, ठीक है, मान लीजिए एक करोड़ रुपये लिया है, ठीक है, यहाँ आपने अपने पकड़ लीजिए आप पचास लाख रुपए का सम एश्योर्ड आपने यहाँ पे लिया है, ठीक है, तो ये सम एश्योर्ड जो आपका यहाँ पे आपने चूज़ कर लिया। सो अभी हम बात करते हैं return of premium with the life stage coverage के बारे में। ये तीसरा बेनिफिट ऑप्शन है। इसमें आपको जब आप पॉलिसी चूज़ करते हो, जब पॉलिसी, तो अभी हम बात करते हैं return of premium with the life stage coverage के बारे में। ये तीसरा बेनिफिट ऑप्शन है। ये ऑप्शन आप लेने के बाद आपका जो पॉलिसी में लाइफ कवर है यानी कि सम एश्योर्ड है उसमें चेंजेस हो जाते हैं, लेकिन आपको पैसा जब पॉलिसी जब कंप्लीट हो जाएगा टू थाउजेंड, जब भी पॉलिसी आपका maturity हो जाता है तभी अनमैच्योरिटी पे आपको हंड्रेड एंड फाइव परसेंट का प्रीमियम दिया, जो टोटल प्रीमियम जितना पे किया हंड्रेड एंड फाइव परसेंट मिल जाता है। लेकिन अब जब लाइफ कवर इसमें आप चेंजेस कर रहे हैं, मतलब ये ऑटोमेटिकली हो जाता है। जैसे कि आप फर्स्ट पॉलिसी ईयर में आप आपका पॉलिसी सम एश्योर्ड जो है सेम रहेगा जितना आप प्लान कर रहे हो। मान लीजिए आपने यहाँ पे 50 लाख रुपए का सम एश्योर्ड चूज़ किया है तो फर्स्ट पॉलिसी ईयर में आपका जो सम एश्योर्ड है 50 लाख रुपए रहेगा, ठीक है। और आपका सेकंड पॉलिसी ईयर से लेके आपका एज 55 होने तक आपका सम एश्योर्ड जो रहेगा हर साल इंक्रीज होता रहेगा। मान लीजिए आपका सेकंड पॉलिसी ईयर में आपका फर्स्ट पॉलिसी ईयर में आपका 50 लाख रुपए का सम एश्योर्ड है और सेकंड पॉलिसी ईयर में आपका फाइव परसेंट इंक्रीज हो जाएगा, यानी कि 50 लाख रुपए का फाइव परसेंट यानी कि दो लाख पचास हज़ार रुपये, यानी कि fifty two lakhs fifty thousand rupees आपका सेकंड पॉलिसी ईयर में होगा। थर्ड पॉलिसी ईयर में आपका फिफ्टी फाइव लाख रुपीज़ बनेगा। ऐसे फाइव परसेंट हर साल इंक्रीज होता रहेगा। वो कब तक इंक्रीज होगा? जब तक आपका एज फिफ्टी फाइव ईयर्स होगा नहीं तब तक आपका इंक्रीज होगा, या फिर आपका जो सम एश्योर्ड आपने इनिशियली पचास लाख रुपए चूज़ किया है उसका डबल होने तक ही इंक्रीमेंट होता है। आपका सम एश्योर्ड एक करोड़ हो जाएगा, यानी कि पचास का आपका डबल हो जाएगा एक करोड़ रुपीज़, तो उसके बाद इंक्रीमेंट स्टॉप हो जाएगा, उसके बाद इंक्रीमेंट होता नहीं है, या फिर आपका एज का फिफ्टी फाइव ईयर्स तक ही इंक्रीमेंट होता है, ठीक है। और आपका एज फिफ्टी सिक्स ईयर्स से लेके और आपका एज साठ साल रहेगा, ठीक है, फिफ्टी सिक्स और सिक्सटी एज के अंदर आपका सम एश्योर्ड वापस से जो फर्स्ट ईयर में आपका पॉलिसी में सम एश्योर्ड था पचास लाख रुपए, वो वापस से उतना ही हो जाएगा, ठीक है। और आपका एज साठ साल से लेके और पॉलिसी ख़त्म होने तक आपका जो सम एश्योर्ड इनिशियली फिफ्टी लाख रुपीस लिया है वो घट के फिफ्टी परसेंट हो जाएगा, मतलब यहाँ पे पच्चीस लाख रुपए आपका सम एश्योर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको मैं एग्जांपल के साथ आपको बता देता हूँ इसमें आपको क्या कैलकुलेशन होती है। जी अभी देखिए, अगर आपने पॉलिसी लिया है, आपका एज जब थर्टी ईयर्स है और इनिशियली आपका sum assured first policy year में आपने लिया है पचास लाख रुपए का, ठीक है, और सेकंड पॉलिसी ईयर में आपका fifty two lakhs fifty thousand rupees हुआ है, तो ऐसे आपका हर साल आपका पाँच साल इंक्रीमेंट हो रहा है। कब तक? आपका एज जब फिफ्टी हो जाएगा आपका ऑलरेडी सम एश्योर्ड वन करोड़ हो जाता है, ठीक है। एवरी ईयर्स आपका इंक्रीज हो रहा है ना फाइव परसेंट, तब पचास साल तक में आपका फाइव परसेंट इंक्रीज हो हो के आपका जो है वन करोड़ रुपीज़ हो जाएगा। तो उसके पचास साल के बाद आपका इंक्रीमेंट होता नहीं है, ठीक है, वो फिक्स रहता है। यहाँ उसके बाद इंक्रीमेंट होना बंद हो गया है। आपका सम एश्योर्ड एक करोड़ हुआ है। जब आपका एज फिफ्टी सिक्स होने के बाद, ठीक है, फिफ्टी सिक्स लेके सिक्सटी इस एज के अंदर आपका सम एश्योर्ड वापस से पचास लाख ही हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देखते हैं पचास लाख भी हो जाएगा इन ईयर्स इस एज के अंदर, ठीक है। उसके बाद आपका एज साठ साल से लेके और पॉलिसी ख़त्म होने तक आपका जो इनिशियल सम एश्योर्ड है इसका फिफ्टी परसेंट यानी कि ट्वेंटी फाइव लाख रुपये हो जाता है, ठीक है। और उसके बाद अगर इन दौरान अगर यहाँ आपका मृत्यु यहाँ पे हो जाता है फिफ्टी ईयर्स में वन करोड़ रुपये नॉमिनी को आपको पे आउट दिया जाता है। अगर यहाँ पे मृत्यु हो जाता है तो इतना लाइफ इंश्योरेंस आपका जो मृत्यु होने के बाद आपके घर वाले को इतना पैसा मिल सकता है। अगर आपका मृत्यु साठ साल से ये सिक्सटी ईयर्स के लेके सेवेंटी ईयर्स में हो जाता है, उससे में आपका सम एश्योर्ड घट के जो भी रहेगा उतना आपको अमाउंट देके आपका पॉलिसी एक्सपायर किया जाता है। यानी कि जो भी maturity पे आपका जो अमाउंट डिसाइड किया है आपने, आ, आ, जितना भी आपने प्रीमियम पे किया है उसका हंड्रेड एंड फाइव परसेंट आपको अमाउंट पेड किया जाता है। चलिए अभी हम बात करते हैं early return of premium with the life stage cover के बारे में। ये फोर्थ ऑप्शन है। फोर्थ ऑप्शन में और थर्ड ऑप्शन में बहुत सिमिलरिटी है। इसमें आपको maturity के बाद पैसा मिल रहा है और तीसरे ऑप्शन में आपको जब पॉलिसी एक्सपायर हो जाएगा तब आपको पैसा मिल रहा है और चौथे ऑप्शन में आपका पॉलिसी जब चल रहा है उसी के दौरान आपको पैसा मिल रहा है। ठीक है, लाइफ कवर में सब सेम ही है, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया। फर्स्ट पॉलिसी ईयर में आपका सम एश्योर्ड यहाँ पे एब्सोल्यूट उतना रहता है जितना आपने चूज़ किया है। सेकंड पॉलिसी ईयर्स के लेके एज के फिफ्टी फाइव होने तक आपका इंक्रीमेंटेड फाइव ईयर्स आपका सम एश्योर्ड का इंक्रीज़ होता है और आपका एज फिफ्टी सिक्स के फिफ्टी सिक्स के लेके सिक्सटी ईयर्स तक आपका सम एश्योर्ड वापस से आपका जो इनिशियल सम एश्योर्ड लिया है उतना बन जाए बन जाता है और आपका एज साठ साल से लेके और एंड द पॉलिसी टर्म में आपका जो इनिशियल सम एश्योर्ड लिया है उसका फिफ्टी परसेंट बनेगा। ठीक है, और आपको पे आउट इसमें कब मिलेगा? जब पॉलिसी एक्सपायर होगा तब पे आउट नहीं मिलेगा, लेकिन आपको डिसाइड करना पड़ता है कि आपको जब पे आउट कब चाहिए। जब पॉलिसी आप एनरोल कर रहे हो फोर्थ ऑप्शन में अगर आप एनरोल कर रहे हो तो तभी आपको बताना पड़ता है कि आपको पैसा कब चाहिए। आपका एज का सिक्सटी इयर्स आपका हो जाएगा तब चाहिए या फिर आप सत्तर साल के हो जाएंगे तब चाहिए। तो आपको ये लमसम अमाउंट अगर आपको चाहिए साठ साल के बाद, तो आपको जब साठ साल हो जाएंगे तो आपका एक लमसम अमाउंट आपको दिया जाएगा hundred and five percent of total premium paid, या फिर आप एज के सेवेंटी ईयर्स हो जाएंगे तब आपको दिया जाएगा। ये आपको इनिशियली चूज़ करना होता है। ठीक है, मैं आपको इसमें जो भी प्रीमियम आपको रिफंड कर रहे हैं मैं आपको दोबारा एक बार कंफर्म करते हूँ कर देता हूँ कि जितना आपने प्रीमियम पे कर रहे हैं ना, तो हंड्रेड एंड फाइव परसेंट उसका कैलकुलेट एग्जैक्टली नहीं होता है, क्योंकि इसमें अगर आप बेनिफिट में आप मेडिकल बेनिफिट, क्रिटिकल इलनेस का बेनिफिट डालते हो, ठीक है, ये दोबारा चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, तो वो रिफ़ंड नहीं होता है, सिर्फ बेस प्रीमियम का ही आपको रिफ़ंड किया जाता है। ठीक है, इसी प्लान में आपको और बेनिफिट ऑप्शन है अगर आप चूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि इस पॉलिसी में आप यहाँ देख पा रहे हैं, और डेथ बेनिफिट पे आउट आपको दिए गए हैं, जैसे कि ये प्लान आप लेते हैं तो death benefit pay out life option है, लाइफ प्लस ऑप्शन है, life and health plus option है, ऑल इन वन ऑप्शन है। ये बेनिफिट है, इसमें आपको लाइफ प्लस लेते हैं तो आपको लाइफ पर प्लस एक्सीडेंट कवर मिलता है, ठीक है। लाइफ ओनली तो ओनली इंश्योरेंस मिलता है, ठीक है। इसमें ये भी ऑप्शंस आपको सेलेक्ट करना है। इसके लिए मैं, मैंने ऑलरेडी आपको अलग से वीडियो बनाया है, उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दिया हूँ, उसका कंप्लीट वीडियो देख सकते हैं। जो भी अदर फीचर्स यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, प्रीमियम पेमेंट टर्म कितना है, कितना कैलकुलेशन करना है, क्रिटिकल इलनेस क्या है, डेथ बेनिफिट क्या है, ये सारे ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हूँ। क्योंकि उन्होंने रिटर्न ऑफ प्रीमियम का एक न्यू फीचर्स ऐड ऑन किया है उसी ओल्ड पॉलिसी में, मैं वही उतना ही कवर करना चाहता हूँ। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.